गाइस, इस वीडियो में हम आपको रजिस्ट्रेशन करना बताएंगे। आपको सिंपली सर्च करना है CGKV, ठीक है। जैसे आप सर्च करेंगे आपका कुछ इस तरह से खुल जाएगा पेज, छत्तीसगढ़ कामधेनु विश्वविद्यालय। यहाँ पे आपको आना है, देखिए यहाँ पे आपको आना है, ये जो आपका वेब पेज बना है यहाँ पे वेबसाइट लिखा हुआ है, यहाँ पे आपको दिख नहीं रहा है, लेकिन आपको यहीं पे आके क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए छत्तीसगढ़ कामधेनु विश्वविद्यालय का ऑफिशियल पेज यहाँ पे खुल जाता है, या फिर आप डायरेक्ट नेट पर सर्च कर सकते हैं cgkv.ac.in। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे प्रेस रिलीज़ जो लिखा है यहाँ पे आप आ सकते हैं, या स्टूडेंट नोटिस में भी आप आ सकते हैं। तो हम यहाँ से कर रहे हैं link for online application form for admission, यहाँ पे हम क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। जैसे हम क्लिक करते हैं हमारा पेज कुछ इस तरह से ओपन हो जाता है। देखिए यहाँ पे यूनिवर्सिटी का नाम है दुर्ग छत्तीसगढ़। आपका एडमिशन यूजी और डिप्लोमा प्रोग्राम के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म जो आपका बीस इक्कीस में भरा जाना है। अब आप इसको क्लिक करेंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पे आपका बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी बीटेक यानी कि डेयरी टेक्नोलॉजी के लिए है, फिर बैचलर ऑफ फिशरी साइंस है, ठीक है, BFSC, फिर आपका diploma in animal husbandry DAH है। तो आपको जिसमें एडमिशन लेना है उसमें आप क्लिक करके रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। हम यहाँ पे BtechDairyTechnology को क्लिक करते हैं। जैसे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे पेज कुछ इस तरह से ओपन हो जाता है। एडमिशन रूल लिखता है यहाँ पे, latest notification, sign up, login, how to apply, helpline. तो हमें यहाँ पे साइन अप पे जाना है। अब जब साइन अप पे जाते हैं तो हमारा कुछ पेज इस तरह से ओपन होता है। ये सेम टू सेम IGKV के जैसा ही आपको दिख रहा होगा। अब आपके स्क्रीन में एक फॉर्म खुल जाता है, प्रोग्राम में यूजी लिखता है आपका जो आपने सेलेक्ट किया है डेयरी साइंस, अगर डेयरी साइंस करेंगे तो यहाँ पे ये आएगा, दूसरा चीज़ करेंगे तो दूसरा आएगा। यहाँ पे आपका सेलेक्ट का ऑप्शन है, आपका फर्स्ट नेम है, मिडिल नेम है, लास्ट नेम है, आपका डेट ऑफ बर्थ है, आपका जेंडर है, आप छत्तीसगढ़ के हैं या नहीं है, फिर आपको कैटेगरी सेलेक्ट करना है, आप कश्मीर तो नहीं है ना है, यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर देना है और यहाँ पे आपको ईमेल आईडी देना है, फिर आपको सेवस करना है। हम यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं तो जैसे आप वहाँ पे सेलेक्ट करेंगे तो मिस्टर, मिसिस या श्रीमती, यहाँ जो भी आप हैं तो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। मेरा मिस्टर होगा तो मैं यहाँ पे मिस्टर सेलेक्ट करूँगा। तो मैं यहाँ पे मिस्टर सेलेक्ट कर लिया, नाम में अपना लिख दिया प्रभात, मिडिल नेम मेरा है नहीं, लास्ट नेम डायरेक्ट है सेनगुप्ता। यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ आपको लिखना है। आप अगर मेल फीमेल जो भी है, मेरा मेल है तो यहाँ मेल, ठीक है, छत्तीसगढ़ का निवास है तो यस है। अब आप कास्ट को सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे OC, OBC, SC, ST आएगा। तो मेरा यहाँ पे जनरल कास्ट है तो मैं ओसी को सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं ओसी को सेलेक्ट कर लिया, भाई कश्मीर का कुछ है नहीं तो नो कर दिया। यहाँ पे भी आप नो करेंगे। अब आप अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे पुट करेंगे और आपका जो ईमेल एड्रेस है वो यहाँ पे पुट करेंगे। अब आपको सेव पर क्लिक करना है। जैसे आप सेव पर क्लिक करेंगे आपके स्क्रीन पर कुछ इस तरह से दिखेगा। इसको आपको तुरंत ओके नहीं करना है, इसको आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है या फिर आप इसको लिख सकते हैं किसी पेज पर, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो नंबर है, यहाँ पे देखिए यहाँ पे 141 लोग का यहाँ पे हो चुका है अभी तक रजिस्ट्रेशन।
तो हम इसका स्क्रीनशॉट ले लिए हैं, अब इसको हम ओके करते हैं। तो जैसे हम ओके करेंगे तो यहाँ पे पेज कुछ इस तरह से हमारा ओपन हो जाएगा। देखिए यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन 2020-21 ओनली बस लिखा रहता है। आगे जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो फिर से आपको क्लिक करना होगा, ठीक है। आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है, अब आप काउंसलिंग की तरफ बढ़ेंगे। तो यहाँ पे हमने BTech Dairy Technology को चूज़ किया है, तो यहीं पे इसी को हम तो हम वापस से इसी को क्लिक करेंगे। आप जिस कोर्स के लिए रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं आप उसको कर सकते हैं सेलेक्ट। जैसे अगर आप BFSC के लिए कर रहे हैं तो आप यहाँ पे इसको क्लिक करेंगे, अगर आप DH के लिए कर रहे हैं तो आप यहाँ नीचे इसको क्लिक करेंगे। तो हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। अब देखिए जैसे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं फिर से जैसा शुरुआत में खुल रहा था, जैसे शुरुआत में खुल रहा था वैसे यहाँ पे फिर से ओपन होता है। अब यहाँ पे साइन अप कंप्लीट हो गया। अब हमको क्या करना है, लॉगिन करना है। अब जैसे हम लॉगिन को क्लिक करते हैं यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन आ जाता है, रजिस्ट्रेशन नंबर मांगता है, डेट ऑफ बर्थ मांगता है, मोबाइल नंबर, और आपका यहाँ पे आपको डिजिट दिया है, यूनिट, न्यूमेरिकल वैल्यू, इसको आपको सॉल्व करके यहाँ पे लिखना होता है। तो रजिस्ट्रेशन नंबर पे हमने यहाँ पे लिख दिया, डेट ऑफ बर्थ भी हमने यहाँ पे पुट कर लिया। जैसे आप रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे मोबाइल नंबर आपका यहाँ से खुद से वो सेल्फ ले लेगा। फिर आप इसको जब डिजिट को जोड़ेंगे तो यहाँ पे इतना आता है, फिर आपको लॉगिन को क्लिक करना है। अब जब आप लॉगिन को क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका कुछ इस तरह से महत्वपूर्ण निर्देश करके आपका पेज ओपन होगा। यहाँ पे मेरा नाम आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया हुआ है साढ़े दस से साढ़े पाँच बजे के बीच के लिए हेल्प डेस्क के लिए, और आपको जीमेल आईडी भी दिया है और यहाँ पे पूरा बेसिक आपको बताया है। आगे नीचे जब हम आते हैं तो एप्लीकेशन फ़ीस देता है, ओसी के लिए आपका पाँच सौ रुपये, ओबीसी के लिए पाँच सौ रुपये, एससी के लिए तीन सौ रुपये और एसटी के लिए तीन सौ रुपये यहाँ पे चार्ज लेगा। आगे लिखता है फ़ोटो एंड सिग्नेचर फाइल आपको कैसे करना है, तो लिखता है photo should be less than fifty K B in size, signature should be less than twenty K B in size, photo and signature should be J P G and J P E G file only. तो भैया फ़ोटो पचास से कम होना चाहिए, सिग्नेचर आपका बीस से कम होना चाहिए और ये दोनों फाइल इन दोनों में होना चाहिए। फिर आपका डॉक्यूमेंट फाइल के लिए बोलता है scan copy of document should be 400 K B to 500 K B in size. तो आपका जो अदर जो डॉक्यूमेंट है दसवीं बारहवीं निवास, ये सब का जो साइज है वो आपको ये साइज लेकर के करना है और इसका भी जो आपका फॉर्मेट होगा यहाँ पे ये मेंशन किया है। अब थोड़ा और नीचे आप आएंगे तो डॉक्यूमेंट का सैंपल आपको यहाँ पे दे दिया है, कैसा आपका सैंपल होना चाहिए। यहाँ पे आप सैंपल को डाउनलोड कर सकते हैं और सील साइन को देख लीजिएगा कि यहाँ पे जो मेंशन किया है वो सील साइन आपके सर्टिफिकेट में है कि नहीं। छत्तीसगढ़ का निवास हो गया, ठीक है। अगर आप इस पर हैं तो ये ex serviceman, freedom fighter, income certificate, फिर जम्मू कश्मीर का आपका सर्टिफिकेट है, कृषक सर्टिफिकेट है, अदर स्टेट का अगर है तो परमानेंट कास्ट सर्टिफिकेट, तो ये सब आप कर सकते हैं। ये सब आप देख करके आपको यहाँ पे देखिए नीचे पॉइंट आपको दिख नहीं रहा होगा, बट यहाँ पे नेक्स्ट का बटन है, आप यहाँ से क्लिक करेंगे फिर आपका फॉर्म काउंसलिंग के लिए ओपन हो जाता है। बट यहाँ से मैं आपको गाइडेंस करूँगा कि आप साइबर कैफ़े में जा कर के फॉर्म भरें, कोई भी मिस्टेक ना करें।
क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे फाइल आपको मर्ज करने होंगे, केवी कन्वर्टर का यूज करना पड़ सकता है। तो आप यहाँ तक रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इसके बाद का जो प्रोसेस है आप वहाँ ऑनलाइन कराइए साइबर कैफ़े में। बट फिर भी अगर आपको लगता है कि फ़ोन से भरना है तो आप कमेंट सेक्शन पर कमेंट करिएगा, इसके आगे का वीडियो आपके लिए बना दूंगा।